पूरे भारत में 17 दिसंबर पेंशनर्स दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसी उपलक्ष्य में जिला Shimla में भी पेंशनर्स दिवस मनाया गया। जिला Shimla pensioners welfare association Himachal Pradesh के अध्यक्ष आत्माराम शर्मा ने बताया कि आज का दिन पेंशनर्स के हित के लिए एक बड़ा दिन है। 17 दिसंबर उन्नीस को सर्वोच्च न्यायालय द्वारा एक अहम फैसले के तहत पेंशनर्स के हित में फैसला पारित हुआ था, जिसके बाद से 17 दिसंबर पेंशनर्स दिवस के रूप में अंगीकृत है।
जैसा कि आपको भली भांति मालूम ही है कि पूरे भारतवर्ष में सतारह दिसंबर को पेंशनर दिवस मनाया जाता है। उसी उपलक्ष्य में आज हम यहाँ जिला Shimla में भी ये पेंशनर दिवस मना रहे हैं। आज का जो दिन है वो पेंशनरों के हित के लिए वो एक बहुत बड़ा दिन है। सतारह दिसंबर उन्नीस सौ बयासी को सर्वोच्च न्यायालय ने एक अहम फैसला सुनाया था, D S Nakra versus Union of India. Five जजेस की बेंचेस थी सुप्रीम कोर्ट में और उस टाइम जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे why we Chandrachud थे, उनकी जो बेंच ने थे आज के दिन ये जो जजमेंट सुनाया था। और उस जजमेंट में उन्होंने मेन ये बोला है कि जो हम अपने पेंशनर साथियों को पेंशन दे रहे हैं, ये कोई हम उनको खैरात नहीं दे रहे हैं। उसका जो नटशल में वो डिसीज़न यही था कि हम ये पेंशनर को खैरात नहीं दे रहे। जो पेंशनर ने अपने हे डेज में और अपनी जवानी में गवर्नमेंट के लिए जो सर्विसेज दी है, उसके बदले में ये डेफर्ड वेजेस है और ना ही ये एक्स ग्रेशिया ग्रांट है, ये डेफर्ड वेजेस है। और जो पेंशन है, पेंशन इतनी मिलनी चाहिए जितनी जब आप सैलरी ले रहे थे, जो जितना लिविंग स्टैंडर्ड उस टाइम आपका था उसी तरह आपका लिविंग स्टैंडर्ड जो होना चाहिए। तो ये जो जजमेंट है वो सतारह दिसंबर उन्नीस सौ बयासी को हुई थी, तब से लेकर पूरे भारतवर्ष में ये पेंशनर दिवस मनाया जाता है। हिमाचल प्रदेश में भी आज हर जिलों में ये पेंशनर दिवस मनाया जा रहा है और इसके अलावा ब्लॉक में भी कई जगह में पेंशनर दिवस मनाया जा रहा है। आज इस उपलक्ष्य में मैं जितने भी हमारे सारे पेंशनर साथी होंगे, हम मिलेंगे, अपनी जो हमारी चिरकालीन डिमांड्स है उनके ऊपर डिस्कस करेंगे। और जो उनमें से मुख्य डिमांड जो हमारी रही है कि जो पंजाब का स्केल है और पेंशनर को भी और दूसरे एम्प्लॉयज़ को भी, एम्प्लॉयज़ को तो माननीय मुख्यमंत्री ने देने की घोषणा कर दी है, पर हम जो हिमाचल प्रदेश के पेंशनर है, हम आशावादी है माननीय मुख्यमंत्री महोदय से कि वो जल्दी से जल्दी जो है हमारे को भी जो है पेंशन है पंजाब के पैटर्न पर, जैसे कि पंजाब ने पेंशन दी है उसी पैटर्न पे हिमाचल प्रदेश के पेंशनर को भी वो पेंशन दी जाएगी। और पंजाब ने इसका नोटिफिकेशन भी कर दिया है। और मैं आज आशावादी हूँ कि आने वाले दिनों में माननीय मुख्यमंत्री एक डिसीज़न लेंगे कि हिमाचल प्रदेश के पेंशनरों को भी जो पेंशन पंजाब में दी है, वही हिमाचल में दे, क्योंकि हिमाचल प्रदेश में जो स्केल भी है, वो भी पंजाब के आते हैं। और हिमाचल प्रदेश और पंजाब का जो पिछला था, वो उसमें डेविएशन थोड़ी ये थी कि पंजाब में पैंसठ वर्ष की आयु पूरी करने पर वो जो पेंशन है वहाँ, वो बेसिक पेंशन की पाँच परसेंट इंक्रीज देते हैं। और सत्तर वर्ष की आयु पूरा करने पर पंजाब में जो है इंक्रीज टेन परसेंट है और पचहत्तर की पूरा होने पर वो पचासी परसेंट इंक्रीज पंजाब में पंद्रह परसेंट है सॉरी। और उसके बाद अस्सी वर्ष की आयु होने पर भी वहाँ जो पच्चीस परसेंट दी है, पर हिमाचल प्रदेश में सिर्फ अस्सी वर्ष की आयु पूरी होने पर ये पेंशनर को बीस परसेंट की इंक्रीज देते हैं। तो हम ये चाहेंगे कि जो भी पंजाब पे कमीशन की रिपोर्ट है पेंशनर्स के बारे में, पेंशन के बारे में जो उन्होंने नोटिफिकेशन की है, हिमाचल प्रदेश सरकार उसको अक्षरशः लागू करे। नहीं तो आने वाले दिनों में जब विधानसभा का आगे का बजट सत्र शुरू होगा मार्च में, नहीं तो हिमाचल प्रदेश के पेंशनर भी, जैसे बाकी लोगों ने भी अभी अपने अपनी डिमांड्स के लिए, चाहे वो एम्प्लॉयज़ हो, एनपीएस वाले हो या दूसरे जो एम्प्लॉयज़ है, विधानसभा का घेराव किया और वहाँ धर्मशाला में तपोवन में घेराव किया, तो आने वाले दिनों में भी जो जिला Shimla के पेंशनर है पर्टिकुलरली और बाकी भी इनके साथ होंगे कि आने वाले दिनों में हम जब मार्च में विधानसभा का बजट होगा, अगर उससे पहले हिमाचल प्रदेश की सरकार ने हमारे को जो पंजाब का ये पेंशन एज इट इज़ नहीं दी, तो मार्च में आने वाले दिनों में Shimla के पेंशनर और हिमाचल प्रदेश के पेंशनर पूरे प्रदेश में इस सरकार के अगेंस्ट बोलने के लिए मुखर रहेंगे। और हम भी जैसे बाकी लोगों ने विधानसभा का घेराव किया, आने वाले दिनों में हम भी चाहे विधानसभा का घेराव करना पड़े या सेक्रेटेरिएट का घेराव करना पड़े, हिमाचल प्रदेश के पेंशनर भी उससे पीछे नहीं हटेंगे।
Bureau report, city channel, Shimla.